पंजाब किंग्स के कप्तान KL राहुल ने गुरुवार को 42 गेंदों में अट्ठानवे रन की पारी खेली और ये आईपीएल 2021 में सबसे पहले 600 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए। उन्होंने 13 मैचों में 626 रन बनाए और इसी के साथ इस सीजन में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। गुरुवार की पारी के बाद उनके पास ऑरेंज कैप भी आ गई थी। हालांकि उनसे ऑरेंज कैप छिन भी सकती है क्योंकि उनकी टीम का सफर इस आईपीएल से खत्म हो गया है। सीएसके के खिलाफ पंजाब की जीत के हीरो कप्तान KL राहुल इस सीजन में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं और गुरुवार की पारी के बाद उनके पास ऑरेंज कैप आ गई है। KL राहुल ने चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ अट्ठानवे रनों की नाबाद पारी खेली। राहुल ने सिर्फ 42 बॉल में ये रन बनाए। अपनी पारी में KL राहुल ने सात चौके और आठ छक्के लगाए। वहीं ऑरेंज कैप की रेस में अब KL राहुल बहुत आगे निकल चुके हैं। उन्होंने अपनी तेरह पारियों में 626 रन बनाए हैं और इसी दौरान अट्ठानवे रन की पारी उनका सर्वाधिक स्कोर रहा। KL राहुल अभी तक इस सीजन में तीस छक्के लगा चुके हैं, जबकि उनका स्ट्राइक रेट 138 का रहा है। KL राहुल ने इस सीजन में छह फिफ्टी भी जड़ी हैं। KL राहुल 626 रनों के साथ इस समय ऑरेंज कैप की रेस में सबसे आगे हैं, लेकिन उनके बाद चेन्नई सुपर किंग्स के फाफ डु प्लेसिस 546 रनों के साथ दूसरे नंबर पर आते हैं। वहीं तीसरे नंबर पर ऋतुराज गायकवाड़ आते हैं, जिनके 533 रन हैं, जबकि चौथे पायदान पर दिल्ली कैपिटल्स के ओपनर शिखर धवन हैं, जिन्होंने अब तक 501 रन बनाए हैं। पांचवें पायदान पर संजू सैमसन हैं, जिन्होंने राजस्थान रॉयल्स के लिए चार सौ चौरासी रन बनाए हैं। हालांकि सैमसन और KL राहुल की टीम प्लेऑफ से बाहर हो गई है। तो ऐसे में KL राहुल को पीछे छोड़ने का मौका फाफ डुप्लेसिस, ऋतुराज गायकवाड़ और शिखर धवन के पास है, क्योंकि डुप्लेसिस और गायकवाड़ को अभी कम से कम दो मैच और खेलने को मिलेंगे, जबकि दिल्ली के ओपनर धवन के पास कम से कम तीन मौके होंगे, क्योंकि उनकी टीम को अभी आखिरी लीग मैच में भी उतरना है। वहीं चेन्नई के ओपनर गायकवाड़ और डुप्लेसिस कम से कम पहले क्वालिफायर के अलावा दूसरे क्वालिफायर या फाइनल में भी खेलेंगे। गौरतलब है कि पिछले साल के भी आईपीएल में KL Rahul orange cap winner रहे थे। उन्होंने चौदह मैचों में 670 रन बनाए थे, जबकि दूसरे नंबर पर शिखर धवन थे, जिन्होंने 17 मैचों में 618 रन बनाए थे। KL राहुल लगातार चार साल से आईपीएल में 500 या इससे ज्यादा रन बना रहे हैं और चार में से तीन सीजन में उन्होंने 600 से ज्यादा रन बनाए हैं।